फाइनली चलो बात करते हैं one piece movie red को लेकर के। अब देखो ये वाला कोई स्पॉइलर वाला रिव्यू वीडियो नहीं है one piece movie red का, यहाँ पर हम बस बात करेंगे ऊता को लेकर के। अब देखो अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो तो मैं ये मान लूंगा कि तुमने one piece movie red को देख लिया है, और अगर तुमने one piece movie red नहीं देखा है तो ये वीडियो मत देखना, because इसमें तुम्हें स्पॉइलर मिल सकता है, वो भी तगड़ा वाला। अब हाँ, कुछ लोग हैं जिनके सिटी में one piece movie red नहीं लगा है, तो don't worry, मैं जब one piece movie red के ऊपर स्पॉइलर वाला रिव्यू बनाऊंगा तो वहां पर ही मैं स्टार्टिंग में बता दूंगा कि कहां पर जाकर के तुम one piece movie red को एंजॉय कर सकते हो। सो don't worry यार, बस थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा because बहुत सारे वीडियोस पेंडिंग पे हैं। खैर चलो मुद्दे पे आते हैं। और हाँ, ऊता के ऊपर बात करने से पहले मैं तुम सबको एक जानकारी देना चाहूंगा। YouTube का जो है एक नया अपडेट आया है और उस अपडेट में यूट्यूबर्स क्या कर सकते हैं, अपना खुद का हैंडल बना सकते हैं। नहीं समझ में आया ना? जैसे ट्विटर हैंडल होता है, इंस्टाग्राम पे हैंडल होता है at the rate R V S anime Hindi, ऐसा मेरा इंस्टाग्राम पे है। वैसे ही यार अब से यूट्यूब ने लागू कर दिया है। मेरा जो यूट्यूब हैंडल है वो है at the rate R V S anime Hindi small letter में। तो तुम सब अगर ऐसा भी सर्च करोगे तो मेरा नाम ही तुमको मिलेगा। और देखो ये चीज बनाना क्यों जरूरी था, जितने भी यूट्यूबर्स हो, बहुत बार ऐसा होता है कि सेम नाम से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, चैनल खोल लेते हैं और इसी वजह से तुम्हारा नाम छिप जाता है और इससे जो है दिक्कत आ सकता है। और कल को फ्यूचर में आगे जाकर के अगर तुम्हारा चैनल जो है बहुत बड़ा बन जाता है तो बहुत ज्यादा कॉपीज बनते हैं तुम्हारे चैनल के। जैसे कैरीमिनाटी के ही तुम ले लो यार, उसके नाम के कितने सारे फेक चैनल्स भी हैं। तो वैसे ही तुम्हारा जो है फेक अकाउंट ना बने फ्यूचर में, इसी वजह से यूट्यूब ने इस चीज को लागू किया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इस वजह से मैं बोलूंगा जिस जिसने अभी तक नहीं बनवाया है अपना ये वाला चीज बनवा लो जाके। खैर चलो मुद्दे पे आते हैं। ऊता सैंक्स की डॉटर है, सैंक्स ने इसको गोद लिया था और मूवी के एंड में क्या होता है, ऊता खुद की जान बचाने के बजाय वो दूसरों की जान बचाना प्रेफर करती है। सैंक्स उसको दवाई पिलाने वाला ही होता है, ऊता उसको नकार देती है, नहीं लेती है, वो जाके सबकी जान बचाती है और एंड में वो खुद अधमरी हालत में बेहोश हो जाती है। जिसके बाद सैंक्स उसको पकड़ लेता है अपनी बाहों में और गोदी में लेटा लेता है और उसके बाद मरीन्स जो है हमला करने वाले रहते हैं, जिसके जवाब में सैंक्स एक एक्सट्रीम लेवल का अपना कॉन्कर हाकी रिलीज करता है, जिसको देखने के बाद मोमोंगा तक बचता नहीं है। सिर्फ दो एडमिरल खड़े होते हैं और रेयर एडमिरल हीना बची रहती है, जो कि हमें बाद में दिखाया जाता है। बट जैसा कि थंबनेल और टाइटल में मैंने लिखा है, क्या UTA Margayi? अब देखो यार, मुझे जहां तक लगता है ऊता बची हुई है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, देखो one piece वो सीरीज है ना, इसका इतिहास ही रहा है, जब तक तुम किसी कैरेक्टर को सामने से मरते हुए ना देख लो अपनी आंखों से, कभी यकीन मत करना। भाई सैबो तक मरा हुआ जिंदा आ सकता है, ऊता कैसे मर सकती है? प्लस मुझे जहां तक लगता है ओडा ने क्या प्लान किया होगा। देखो one piece movie red जो है नॉन कैनन है, बट इसमें हमें जो जो इंफॉर्मेशन दी गई है, जैसे शैंक्स का पावर हो गया, शैंक्स का क्रू मेंबर्स कैसे फाइट करते हैं, ऊता उसकी बेटी कैसे बनी, शैंक्स रॉजर कैसे मिले थे, ये सारी जितनी भी चीजें हैं ये सब कैनन है। Because इन सब चीजों के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी हमें one piece 4 billion volume series में बताया गया है। साथ ही साथ जो शैंक्स की जो डॉटर है ऊता, वो एक कैनन कैरेक्टर है, इसकी जानकारी हमें खुद ओडा ने मांगा के थ्रू दिया था। मांगा चैप्टर में शैंक्स जो है किसी को याद करता है और वहां पर हमें ऊता को दिखाया जाता है शैडो के रूप में। क्लियरली नहीं था लेकिन वो ऊता ही था, इस बात को हर one piece फैन जानता है। बट अगर ऊता को मारना ही था, इस तरह से सिचुएशन क्रिएट ही करना था, तो यार लास्ट में दिखाया क्यों नहीं? देखो मुझे जहां तक लगता है because ये मूवी को वो लोग नॉन कैनन बनाने वाले थे, ऊता को वो लोग लास्ट में मार देते, बट ओडा ने इस कैरेक्टर को कैनन बनाने का सोच लिया, इस वजह से लास्ट में उस चीज को चेंज कर दिया गया। और ये पूरा का पूरा फैसला जो होगा ना वो ओडा का होगा। ओडा जाकर के डायरेक्टर को बोला होगा कि मैं ऊता को कैनन बनाने वाला हूं, और इसी वजह से इस चीज को चेंज कर दिया गया। अब देखो क्या फ्यूचर में हमें ऊता देखने को मिलने वाली है? मुझे जहां तक लगता है फ्यूचर में जरूर ऊता दिखेगी, और हो सकता है फाइट करते हुए नहीं नजर आए, उसकी हालत खराब हो, पर वो जिंदा जरूर रहेगी। और फ्यूचर में हमें शैंक्स जब अपना काम पूरा खत्म कर चुका होगा, जब चारों तरफ शांति छा चुका होगा, लूफी ग्रेट वॉर जीत चुका होगा, जो फाइनल वॉर की हम लोग जो बात करते हैं, उसके बाद शायद हो सकता है हमें ऊता का कैरेक्टर दिखाया जाए, because ऊता यार बहुत अच्छी कैरेक्टर है। हाँ मूवी में स्टार्टिंग में थोड़ी अनोइंग लगती है, बाद में एंड के सीन्स में वो थोड़ी अच्छी लगने लगती है। तो बेसिकली मैं क्या कहना चाहता हूँ, देखो ऊता जिंदा है, वो बच जाएगी किसी ना किसी तरह से, और इसी वजह से हमें उसको प्रॉपर तरीके से मरते हुए नहीं दिखाया गया। अब हाँ बहुत सारे लोग बोलेंगे कि वो मर जाएगी, लेकिन यार ये one piece है, one piece में जब तक तुम अपने आंखों से किसी को मरते हुए ना देख लो तब तक यकीन मत करना। खैर चलो आज के वीडियो को यहीं पे रखते हैं, और मुझे पता है ये वीडियो ज्यादा बड़ा नहीं है because आज चैप्टर आने वाला है और चैप्टर पे भी वीडियो आएगा रात को, तो दो वीडियोस देखना और इंजॉय करना। और हाँ सेकंड चैनल पे भी वीडियो आएगा कल, तो इस वजह से यार वेट करना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।